नमस्कार, स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे कुरकुरी नमकीन, जो कि फलाहारी है और व्रत में आप इसको खा सकते हैं चाय के साथ स्नैक्स के तौर पर। तो सबसे पहले हम चार से पाँच आलू को छील लेंगे और कद्दूकस कर लेंगे। इसका जब हमने लच्छा बना लिया तो अब हम इसे पानी में डाल देंगे। छः से सात बारी हमें इसे पानी बदलकर अच्छे से धो लेना है, क्योंकि इसका जो स्टार्च है वो इसमें रहना नहीं चाहिए। ये देखिए, अगर इसमें स्टार्च रह जाता है तो जब हम इसे तलते हैं तो ये आपस में चिपकने लग जाते हैं, इसलिए हमें इसे बहुत अच्छी तरह से धोना है। उसके बाद हमें ठंडे पानी में इसे तीन से चार मिनट के लिए रखना है। तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसका जो पानी है वो हटा देते हैं और एक छन्नी की सहायता से इन्हें अलग कर लेते हैं। एक साफ कपड़े के ऊपर हम इसे इस तरह से फैला देंगे और उसी कपड़े की सहायता से हम इसे पोंछ लेंगे। बहुत ही जल्दी ये सूख जाते हैं। इसका एक्स्ट्रा जितना भी पानी है वो सभी हमें निकाल देना है। अब हम इसे फिर से इकट्ठा कर लेते हैं एक प्याले में। अब हम इसे तलेंगे। मीडियम यहाँ पर मैंने फ्लेम रखी है। एक बारी में जितने लच्छे इसमें आ पाए हमें उतने ही इसमें ऐड करने हैं। बहुत ज़्यादा इसको भरना नहीं है एक ही बारी में। मैंने इन लच्छों को दो बारी में तला था। पांच आलू के जो लच्छे हैं इन्हें दो बारी में मैंने तला था। अच्छे कुरकुरे होने तक इनको पकाए। ये देखिए, हल्का भूरा रंग इसमें आ गया है। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसको भूरा होने से पहले भी निकाल सकते हैं, जब इसका कलर सफ़ेद होता है। मूंगफली भी हम इसी तरह से तल लेंगे, मूंगफली का कलर चेंज होने तक। अब एक प्याले में हम इस लच्छे को डालेंगे और उसी प्याले में हम मूंगफली जो हमने तली है उसे डाल देंगे। काली मिर्च और सेंधा नमक डालें, व्रत के लिए बना रहे हैं तो। एक बार इसको अच्छे से मिलाएं। ये देखिए, मैं दिखाती हूँ कितनी कुरकुरी बनी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।